चलिए स्टार्ट कर रहे हैं वीडियो को। कुशाग्र सामान्य मंदबुद्धि छात्राणां कृते सिद्धांतः समुपयुक्तः। क्या कह रहे हैं? तीन नाम यहाँ पर इन्होंने लिए हैं, कुशाग्र, सामान्य और मंदबुद्धि। तो इन छात्रों के कृत्य मतलब होता है लिए, कहा मतलब कौन सा, सिद्धांत मतलब सिद्धांत और समुपयुक्त मतलब उपयुक्त। तो कुशाग्र, सामान्य और मंदबुद्धि छात्रों के लिए कौन सा सिद्धांत उपयुक्त है ये पूछा है। पहला ऑप्शन दिया है वैयक्तिक भिन्नतायाः सिद्धांतः, वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत, या फिर अनुपात क्रमयोश्च सिद्धांतः, अनुपात क्रम का सिद्धांत, या फिर समवाय सिद्धांतः, समवाय सिद्धांत, या फिर मौखिक कार्यस्य सिद्धांतः, मौखिक कार्य का सिद्धांत। तो कुशाग्र, सामान्य और मंद बुद्धि छात्र हैं तो उनके लिए तो फिर वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत ही अपनाना पड़ेगा, क्योंकि अलग अलग यहाँ कुशाग्र बुद्धि दिया तो यहाँ मंद बुद्धि भी दिया, तो फिर वैयक्तिक भिन्नता का सिद्धांत जो है वो अपनाना पड़ेगा। पहला ऑप्शन रहेगा इसका सही। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। संस्कृत भाषा शिक्षणे अनुवाद विधि कः उच्यते, मतलब कि संस्कृत भाषा शिक्षण में शिक्षणे दिया है तो यहाँ पर मैं आएगा। अनुवाद विधि ही, अनुवाद विधि कौन सी कही जाती है? तो बताना है आपको सूत्र विधि, व्याकरण विधि, भंडारकर विधि या फिर परायण विधि। क्या रहेगा? देखिए अनुवाद विधि के नाम से भी जाना जाता है जिसे, ऐसा कहें अपन सीधा, तो व्याकरण अनुवाद विधि भी कह सकते हैं, अनुवाद विधि भी कह सकते हैं, भंडारकर विधि भी कह सकते हैं। रामकृष्ण गोपाल भंडारकर जी जिसके जनक हैं, सूत्र विधि गलत हो जाएगा, व्याकरण विधि भी गलत हो जाएगा, भंडारकर ऑप्शन में दिया ही हुआ है तो ये रहेगा सही उत्तर अपना, और परायण है नहीं तो भंडारकर विधि जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर। चलिए आगे चलते हैं। बालकेषु कल्पना शक्तेः विकासः भवति, मतलब बालकों की कल्पना शक्ति का विकास होता है या फिर बालकों में कल्पना शक्ति का विकास होता है। कैसे होता है? कक्षानायक विधिना, कक्षानायक विधि के द्वारा कल्पना शक्ति का विकास होता है। कथा कथन विधिना, कथा कथन विधि के द्वारा होता है, या फिर भाषण विधि के द्वारा होता है, या वाद विवाद विधिना, वाद विवाद विधि के द्वारा। तो सही उत्तर क्या रहेगा? बालकों में कल्पना शक्ति की बात की जा रही है, और कल्पना शक्ति की जब बात आती है और कथा यदि ऑप्शन में है कहीं तो वो उत्तर फिर सही हो जाएगा। तो कथा कथन, क्योंकि कथा कहानी गढ़ने से कल्पना शक्ति का विकास तीव्र होता है, ये रहेगा सही उत्तर। अगले प्रश्न पर चलते हैं जहां पर दिया हुआ है संस्कृत भाषा शिक्षण शिक्षण संस्कृत भाषा शिक्षणानाम विकासः भवति, मतलब कि संस्कृत भाषा शिक्षण का विकास होता है। कैसे होता है? कौशलैः, कौशलों के द्वारा होता है, नाटकैः, नाटक के द्वारा होता है, पठनैः, पठन के द्वारा होता है, या फिर दर्शनैः, दर्शन के द्वारा होता है। तो सही उत्तर क्या रहेगा? संस्कृत भाषा शिक्षक शिक्षण का जो विकास है वो होगा कौशलों के द्वारा, श्रवण, भाषण, पठन और लेखन, तो इन सभी कौशलों के द्वारा होगा संस्कृत भाषा शिक्षणों का विकास। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न में दिया हुआ है हाँ, ये हो चुका है बालकेशु। हाँ, वस्तुनिष्ठ परीक्षायाः प्रकाराः भवन्ति, मतलब कि वस्तुनिष्ठ परीक्षा जो है उसके प्रकार हैं, कौन-कौन से हैं उसके प्रकार वस्तुनिष्ठ परीक्षा के। तो ऑप्शन दिए हैं बहु समाधान प्रश्नाः, बहु समाधान प्रश्न, रिक्त स्थान पूर्णम, रिक्त, रिक्त स्थानों को पूरा करने वाले प्रश्न, या फिर सत्य सत्य का निर्णय, सत्य सत्य वाले प्रश्न, या फिर उपर्युक्त सभी। तो वस्तुनिष्ठ परीक्षा की यहाँ पर बात की गई है, तो वस्तुनिष्ठ परीक्षा में सभी आते हैं। तो उपर्युक्त सर्वे जो दिया हुआ है ये रहेगा सही उत्तर, उपर्युक्त सर्वे। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है उपचारात्मकम शिक्षणम कर्तुम शक्यते। उपचारात्मकम शिक्षणम कर्तुम शक्यते मतलब कि जो उपचारात्मक शिक्षण है वो कर्तुम मतलब करने के लिए, शक्यते मतलब कि कर सकते हैं, तो उपचार, उपचारात्मक शिक्षण कर सकते हैं। मूल्यांकनेन, मूल्यांकन के द्वारा कर सकते हैं, पाठ्यपुस्तकेन पाठ्यपुस्तक के द्वारा कर सकते हैं, गुरुमुखेन गुरुमुख से कर सकते हैं, या फिर दिया हुआ है केनापि ना, ना केनापि मतलब कोई नहीं। तो उपचारात्मक शिक्षण की जहां बात आती है अपनी यहाँ जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें मूल्यांकन के माध्यम से उपचारात्मक शिक्षण कर सकते हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। लघु काष्ठ खंडस्य व्यवहारः कुत्र क्रियते, मतलब कि लघु काष्ठ खंड, काष्ठ मतलब होती है लकड़ी, खंड मतलब होता है टुकड़ा, तो लघु मतलब होता है छोटा, तो छोटे लकड़ी के टुकड़े का व्यवहार कुत्र मतलब कहाँ, क्रियते मतलब किया जाता है। तो छोटी लकड़ी के टुकड़े का व्यवहार कहाँ पर किया जाता है? वस्तुनिष्ठ परीक्षायाम, वस्तुनिष्ठ परीक्षा में किया जाता है। और ये बिल्कुल नए प्रश्न हैं, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा इन प्रश्नों को देख करके कि भी ऐसे भी प्रश्न पूछे जाने वाले हैं आपकी परीक्षा में, तो ध्यान रखें आप लोग एक एक प्रश्न का। दूसरा दिया है शलाका परीक्षायाम, तीसरा दिया है निबंध परीक्षायाम, या फिर अंत्याक्षरी परीक्षायाम। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? लघु काष्ठ खंडस्य व्यवहारः कुत्र क्रियते। तो जो राइट आंसर रहेगा रहेगा शलाका परीक्षायाम, मतलब कि शलाका परीक्षा में इस प्रकार का व्यवहार किया जाता है लघु काष्ठ खंड का, या फिर छोटी लकड़ी का प्रयोग वहां पर किया जाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न में, यह भी बहुत अच्छा प्रश्न है। संस्कृत शिक्षण मूल्यांकनस्य साधनभूताः भवन्ति, मतलब कि संस्कृत शिक्षण के मूल्यांकन, संस्कृत शिक्षण मूल्यांकन के साधन हैं, साधनभूताः भवन्ति मतलब साधनभूत हैं ऐसा भी कह सकते हैं, लेकिन साधन हैं क्या हैं? बुद्धि परीक्षा, बुद्धि परीक्षा है, अभिरुचि परीक्षा, अभिरुचि परीक्षा है, आसक्ति परीक्षा, आसक्ति परीक्षा है, या फिर उपर्युक्त सर्वाः, उपर्युक्त सभी। तो संस्कृत शिक्षण मूल्यांकन के आधारभूत क्या हैं ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो सही उत्तर क्या रहेगा? संस्कृत शिक्षण के जो आधारभूत रहेंगे ये तीनों के तीनों हैं, मतलब कि उपर्युक्त सर्वाह जो दिया है ये रहेगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया है पाठ्य पुस्तक से उद्देश्यानि सन्ति, मतलब कि जो पाठ्य पुस्तक है, पाठ्य पुस्तक का स्या दिया है ना, तो का की के, पाठ्य पुस्तक का उद्देश्यानि उद्देश्य सन्ति मतलब है पाठ्य पुस्तक के उद्देश्य क्या है, यहाँ पर आपको ये बताना है। पहला दिया हुआ है बालकानाम ज्ञानस्य सीमायाः विस्तारः, बालकों के ज्ञान की सीमा का विस्तार। व्यावहारिक ज्ञानस्य संपादनाय प्रेरणा, व्यवहारिक ज्ञान के संपादन की प्रेरणा। छात्राणाम कल्पना शक्ति विकास है, छात्रों की कल्पना शक्ति का विकास, या फिर उपर्युक्त उपर्युक्तानि त्रीणि, उपर्युक्त तीनों के तीनों सही रहेंगे। क्या होगा इसका सही उत्तर? बिल्कुल पाठ्य पुस्तक के ये तीनों उद्देश्य हैं, तो उपर्युक्त सभी जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, जहां पर दिया हुआ है श्रव्य दृश्य श्रव्य साधनेषु प्र, प्रमुखम साधनम अस्ति, मतलब कि द्रव्य दृश्य और श्रव्य साधन आप लोग समझते ही हैं दृश्य श्रव्य साधनों से, क्योंकि इतना अपन ने अभ्यास किया हुआ है। तो आकाशवाणी है, पुस्तक है, दूरदर्शन है, या फिर श्याम फलकम। तो क्या रहेगा सही उत्तर? बिल्कुल आसान है, ऑप्शन में दूरदर्शन दिया हुआ है, दूरदर्शनम, ये रहेगा सही उत्तर। ये दृश्य और श्रव्य दोनों साधनों के अंतर्गत आता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न दिया हुआ है संस्कृत शिक्षणस्य प्रयासः स्यात्, मतलब कि संस्कृत शिक्षण का प्रयास होता है, कहाँ पर होता है? ऊर्ध्वमुखः, ऊर्ध्वमुख होता है संस्कृत शिक्षण का प्रयास। दूसरा दिया हुआ है ऑप्शन में अधोमुखः, अधोमुख होता है संस्कृत शिक्षण का प्रयास, या फिर अंतर्मुखः, तीसरा ऑप्शन है अंतर्मुखः, मतलब कि अंतर्मुख होता है संस्कृत शिक्षण का प्रयास, या फिर बहुमुखः, बहुमुख होता है संस्कृत शिक्षण का प्रयास। तो संस्कृत शिक्षण के प्रयास के बारे में यहाँ पर पूछा है कि संस्कृत शिक्षण का प्रयास कैसा होगा, बताना है आप लोगों को। तो संस्कृत शिक्षण का जो प्रयास है ये होता है बहुमुख, बहुमुखः जो दिया हुआ है ये रहेगा इसका सही उत्तर। चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया है अभिनयः कति विधौ, मतलब कि अनुभव के कितने, अभिनय के कितने भेद हैं, कति विधो भवन्ति या फिर भवति। तो अभिनय के कितने भेद होते हैं? द्विविधा, दो प्रकार का है अभिनय, चतुर्विधा चार प्रकार का है, त्रिविधा तीन प्रकार का है, या फिर पंचविधा पांच प्रकार का है। तो अभिनय की चर्चा की जा रही है कि अभिनय कति विधा, अभिनय कितने प्रकार का है। ऑप्शन बी रहेगा इसका सही उत्तर, जो कि चतुर्विधा मतलब चार प्रकार का अभिनय कहा जाता है। जो वाचक आदि आप लोगों ने सुने होंगे, वाचक, मौखिक, ये वाले।
आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। संस्कृत भाषायाः शिक्षा शिक्षणाय कौशलानां स्वाभाविक क्रमः विद्यते। और ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है, इसको इतना ज़्यादा घुमा के इन्होंने कई बार पूछा है कि डिस्टर्ब हो जाते हैं अपन लोग, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। पूछा यही है कि इनका क्रम क्या है, तो अपन को पता ही है श्रवण, भाषण, पठन और लेखन, ये जहाँ पर होगा वही रहेगा सही उत्तर। तो ये पहला जो है श्रवण, भाषण, पठन और लेखन, ये सही है। यहाँ पर भाषण पहले दिया है, यहाँ पर पठन पहले दिया है, यहाँ पर लेखन पहले दिया है, तो तीनों गलत हो जाएंगे ये। और जो सही उत्तर रहेगा पहला वाला, श्रवण, भाषण, पठन और लेखन, ये हो जाएगा सही उत्तर। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस प्रकार के प्रश्न आपको बहुत कम एक ही चैनल पर देखने को मिलेंगे। मैंने स्वयं बहुत सारे चैनल देखे हैं और देखता भी रहता हूं, जो भी संस्कृत से संबंधित प्रश्न डालते हैं तो वहां पर भी इतने प्रश्न आपको नहीं मिलेंगे जहां इतने अपने वीडियो तैयार हो चुके हैं। और मेरी कोशिश यही है कि संस्कृत पेडागोजी का वीडियो एक दिन दो दिन के अंतराल में आता ही रहेगा और बहुत सारे अपलोड हो चुके हैं, चूँकि रिपीटेशन ज़्यादा है इनमें, लेकिन कोई ना कोई प्रश्न अपन को नया मिलता है तो बहुत अच्छा हो जाएगा। आगे चलते हैं, भावाभिव्यक्तेः सर्वोत्तमं साधनं विद्यते, मतलब कि भावाभिव्यक्ति का सर्वोत्तम साधन क्या है? भावाभिव्यक्ति का सर्वोत्तम साधन क्या है? व्याकरणम व्याकरण है, सूत्रम सूत्र है, भाषा भाषा है, यहाँ पर श्लोक श्लोक हैं। और आपसे एक और निवेदन है, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप SUVIGYA से जुड़ें। देखिए वहाँ मेरा कोई स्वार्थ नहीं है। मैंने आप लोगों से पहले ही कहा था कि मैं आप लोगों से कभी पैसे की चर्चा नहीं करूँगा कि आप मुझे ये मेरी पीडीएफ लें या फिर ये यहाँ से प्रश्न लगाएं या फिर ये उसका पैसा है। आप लोग टेलीग्राम ग्रुप पर ग्रुप पर जाएं, वहाँ बहुत सारे लगभग एक हज़ार पीडीएफ होंगे अलग अलग। तो आपको वहाँ थोड़ा सा बस प्रॉब्लम ये हो गई है कि मैंने ऐसे ही अपलोड कर दी उस टाइम पर और नाम नहीं दिया है, तो आपको ओपन करने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, टाइम थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। लेकिन हाँ, कई पीडीएफ पर लिखा हुआ है कि ये इस चीज़ की है, तो क्वेश्चंस भी आपको वहाँ पर लगाने को मिल जाएंगे और संस्कृत की टॉप पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। तो आप वहाँ पर देखें और अभ्यास करें, क्योंकि पढ़ने के लिए टाइम बहुत चाहिए आपको। ऐसा नहीं है कि कम पढ़ने में आपका चल जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए, क्योंकि बुक्स जितनी अपने पास हैं उतना टाइम भी अपने पास मतलब सीमित है। ये कहें कि आप तीस दिन का यदि टाइम टाइम रहता है अपने पास तो तीस बुक्स अपने पास रखी हुई हैं, तो भी अपन को तैयारी बहुत ज़्यादा करनी है। तो प्रश्न देख लेते हैं पहले। भावाभिव्यक्ति है सर्वोत्तमम साधनम विद्यते, मतलब भावाभिव्यक्ति का सर्वोत्तम साधन क्या है? प्रश्न में क्या कह रहे हैं कि अपने भावों को अभिव्यक्त करना है दूसरे के सामने, दूसरे को बताना है, तो कौन सा साधन प्रयोग करेंगे? तो व्याकरण तो नहीं करेंगे, सूत्र भी नहीं करेंगे, हाँ भाषा सही है, श्लोक का प्रयोग नहीं करेंगे, तो भाषा हो जाएगा यहाँ सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। हरवटीय पंचपदी इत्यस्य विधेः विकसितम रूपम किम, मतलब कि हरवटीय पंचपदी का विकसित रूप क्या है? तो हरवटीय पंचपदी की जब चर्चा चलती है तो मूल्यांकन विधि स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो हरवटीय पंचपदी का जो विकसित रूप है यह पं मूल्यांकन विधि।
ये रहेगा सही उत्तर।
करिकुलम इति शब्दमस्ति, मतलब कि जो करिकुलम शब्द है ये कहाँ का है, कौन सी भाषा का शब्द है। ऑप्शन दिए हुए हैं जापानी भाषा या जापानी भाषा का, लैटिन भाषा या लैटिन भाषा का, या फिर आंग्ल भाषा या अंग्रेजी का, या फिर संस्कृत भाषा का। तो सामान्य सी बात है, सभी को पता है लैटिन भाषा का ये शब्द है और ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है प्रतियोगी परीक्षाओं में, एक सामान्य प्रश्न की श्रेणी में आता है। तो जो 10-20% क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो सभी से बने, तो उस श्रेणी में इसको ले लेते हैं। आगे चलते हैं, दिया हुआ है देववाणी संस्कृतस्य प्राण तत्वमस्ति। संस्कृत को देववाणी कहा जाता है, देवभाषा कहा जाता है, देवों की भाषा है जिसमें वो बात करते हैं। तो इसका प्राण तत्व क्या है? क्या साहित्य है, क्या व्याकरण है, क्या दर्शन है, क्या ज्योतिष है? तो इसका प्राण तत्व व्याकरण कहा जाता है क्योंकि उसे व्यवस्थित व्याकरण में ही किया जाता है। दूसरा जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। ध्वनेः लघुत्तमा इकाई अस्ति, मतलब कि ध्वनि की लघुत्तम इकाई क्या है, सबसे छोटी से छोटी इकाई क्या है ध्वनि की, ये बताना है। तो क्या भाषा है छोटी इकाई? तो भाषा तो बड़ी इकाई है। शब्द है क्या? हाँ शब्द हो सकता है, लेकिन शब्द दो वर्णों से मिलकर बना है, ये भी नहीं है। वर्ण है क्या? हाँ एक वर्ण हो सकता है, जैसे कि एक केवल आ हुआ, या फिर और भी अपन कह सकते हैं वर्णों को। वाक्य तो हो नहीं सकता क्योंकि लघुत्तम इकाई पूछा है, तो वर्ण होगा, ये रहेगा सही उत्तर इसका। तो जो सेकंड दिया हुआ है ये होगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, चलते हैं अगले प्रश्न पर, जिसमें दिया हुआ है शिक्षक द्वारेण, मतलब यहाँ पर शिक्षक के द्वारा किया जा रहा है जो भी कार्य, कक्षायाम वैयक्तिक वाचनम कथ्यते, मतलब कि शिक्षक के द्वारा जो कक्षा में वैयक्तिक वाचन होता है वो क्या कहलाता है, मतलब कि शिक्षक के द्वारा जो वाचन किया जाता है कक्षा में वो क्या कहलाता है, ये आपको बताना है। सामूहिक वाचन होगा नहीं क्योंकि शिक्षक के द्वारा किया जा रहा है, अकेला कर रहा है। अनुकरण वाचन होगा नहीं क्योंकि शिक्षक नहीं करता है अनुकरण वाचन। आदर्श वाचन हो सकता है क्योंकि शिक्षक करता है, लेकिन सस्वर वाचन नहीं होगा। क्या रहेगा सही उत्तर? आदर्श वाचन, जो कि शिक्षक के द्वारा हमेशा होता है और ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है प्रतियोगी परीक्षाओं में। आगे चलते हैं, व्याकरण पद्धतेः प्रमुखः दोषः वर्तते, मतलब कि व्याकरण पद्धति का प्रमुख दोष क्या है। ऑप्शन दिया हुआ है नीरस पद्धति, क्या ये नीरस पद्धति है, ये इसका दोष है। भाषायाः अन्यः पक्षः उपेक्षिता, भाषा के अन्य पक्ष को उपेक्षित किया जाता है। भाषा विज्ञानस्य सिद्धांतानां प्रतिकूल, ये भाषा विज्ञान के सिद्धांतों के प्रतिकूल है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को रटने के लिए बल दिया जाता है। या फिर सर्वे, या फिर सभी। तो सही उत्तर अपना क्या रहेगा? जो तीसरा है ये रहेगा सही उत्तर, भाषा विज्ञानस्य सिद्धांतानां प्रतिकूलता, मतलब कि यहाँ पर भाषा विज्ञान के जो सिद्धांत हैं उनकी प्रतिकूलता है, ये होगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है शिक्षकस्य सफलता निर्भरम भवति, मतलब कि शिक्षक की सफलता कहाँ पर निर्भर होती है? छात्राणाम उपरि, छात्रों के ऊपर निर्भर होती है, शिक्षकाणाम उपरि और शिक्षकों के ऊपर निर्भर होती है, या फिर उभयोः दोनों के ऊपर निर्भर होती है, या फिर अभिभावक उपरि, अभिभावक के मतलब माता पिता आदि जो भी उसके अभिभावक हैं,
उन पर निर्भर होती है। तो सही उत्तर क्या रहेगा? शिक्षक की सफलता के बारे में पूछा गया है तो ये तो बिल्कुल बिल्कुल से गलत हो जाएगा। तो दोनों के ऊपर कह सकते हैं अपन, शिक्षक की सफलता शिक्षक के ऊपर भी है और छात्रों के ऊपर भी है, तो ये रहेगा उभयो जो दिया हुआ है दोनों, दोनों होगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न में दिया हुआ है आगमन पद्धत्याः प्रथमं सोपानमस्ति, मतलब कि आगमन पद्धति का प्रथम सोपान है। आगमन पद्धति का प्रथम सोपान आपको यहाँ पर बताना है कि आगमन पद्धति का प्रथम सोपान क्या है। तो क्रम से ऑप्शन दिए हुए हैं व्याकरण, दूसरा दिया है सूत्र, तीसरा दिया है उदाहरण और चौथा दिया है नियम। तो जो प्रथम सोपान की जब चर्चा आती है तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से उदाहरण होगा प्रथम सोपान, क्योंकि उदाहरण से कहाँ जाते हैं नियम की ओर। तो आगमन पद्धति की जब चर्चा आएगी तो उदाहरण पहले आ जाएगा, ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है डाल्टन पद्धत्याः सर्वप्रथमं प्रयोगम जातम, मतलब कि डाल्टन पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ किया गया था? तो आप लोगों को पता होगा कि मिस हेलेन पार्कहर्ट जो हैं वो डाल्टन पद्धति की जनक मानी जाती हैं। और डाल्टन जो ये है एक नाम कई बार पूछा जाता है, तो डाल्टन शहर में इस पद्धति का विकास हुआ था तो इसे डाल्टन नाम से भी जाना जाता है। लेकिन क्वेश्चंस कभी-कभी डाल्टन एक व्यक्ति का नाम दे देते हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन इसका जो प्रयोग हुआ था सर्वप्रथम वो हुआ था अमेरिका देश में। कहाँ पर हुआ था? अमेरिका देश, अमेरिका देश में हुआ था डाल्टन पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग, जो कि मिस हेलन पार्कहर्ट ने इसकी शुरुआत की थी। आगे चलते हैं, व्याकरणस्य लक्षणम, मतलब कि व्याकरण का लक्षण है क्या है? भाषायाः प्रस्तुति, भाषा की प्रस्तुति, भाषा दर्शनम, भाषा का दर्शन, भाषा सिद्धांत, भाषा के सिद्धांत, या फिर भाषा प्रवाह, भाषा प्रवाह। तो व्याकरण के लक्षण आपको बताना है। मैं व्याकरणस्य लक्षणम, व्याकरण का लक्षण क्या है? तो भाषायाः दर्शनम, ये होगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर क्या दिया हुआ है? सूक्ष्म शिक्षणस्य भारत देशे प्रयोगः अभवत्, मतलब कि सूक्ष्म शिक्षण का भारत देश में प्रयोग कब किया गया? तो लगभग सभी लोगों को पता ही है कि भारत देश में सर्वप्रथम सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग 1970 ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? सूक्ष्म शिक्षण का प्रयोग 1970 में किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है प्राथमिक कक्षायाम नवीन शब्दान शिक्षणार्थम उपयुक्त विधि ही वर्तते, मतलब प्राथमिक कक्षा है कोई, प्राथमिक कक्षा में नवीन शब्दों को अपन को पढ़ाना है तो उनके शिक्षण के लिए उपर्युक्त विधि कौन सी होगी? तो जब प्राथमिक कक्षा की बात आती है तो बहुत सारी विधियां अपने सामने उत्पन्न हो, मतलब कि दिखाई देने लगती हैं। तो यहाँ पर कौन सी विधि सही होगी?
ध्यान से, प्रवचन विधि ऑप्शन में दिया हुआ है तो सर्वे तो हो नहीं सकता है, ये तो बिल्कुल से गलत कर दें, मतलब कि प्रवचन और ये दोनों गलत। स्पष्टीकरण होगा या उद्बोधन होगा, दोनों में से एक सही होगा। तो प्राथमिक कक्षा की जब बात है तो नवीन शब्दों के शिक्षण के लिए उद्बोधन विधि का प्रयोग किया जाएगा, ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर दिया हुआ है गद्य शिक्षण से अंगः वर्तते। गद्य शिक्षण का अंग है क्या है? क्या वाचन है गद्य शिक्षण का अंग, या फिर व्याख्या है, या फिर विचार विश्लेषण है, या फिर सर्वे सभी हैं? तो जब गद्य शिक्षण की बात आती है, उसके अंगों की बात आती है, तो वाचन भी है, व्याख्या भी है और विचार विश्लेषण भी है। ये तीनों गद्य शिक्षण के अंग के अंतर्गत आते हैं। सर्वे रहेगा इसका सही उत्तर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है संस्कृत साहित्य से भेदः वर्तते, मतलब कि संस्कृत साहित्य के भेद हैं, कौन कौन से हैं भेद, तो आपको ये बताना है, ऑप्शन में देखना है पहले। गद्य, पद्य और चंपू, तो तीनों ही संस्कृत साहित्य के भेद हैं और डायरेक्ट ऑप्शन चौथा दिया ही हुआ है सर्वे, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट अपन को सर्वे पर टिक लगाना है, ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। गद्य शिक्षण से अंगाः सन्ति। देखिए वहां पर तीन अंग दिए गए थे गद्य शिक्षण के, लेकिन यहाँ पर सीधा प्रश्न में ही पूछ लिया है कि गद्य शिक्षण के कितने अंग हैं, तो सीधा सीधा अपन को टिक लगाना है दो, जो सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है त्रयः, ये रहेगा इसका सही उत्तर। तीन अंग हैं गद्य शिक्षण के। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया है कस्मिन् विधौ शिक्षकः कथावाचकाः इव आचरणं करोति। कस्मिन् विधौ शिक्षकः कथावाचकाः इव आचरणं करोति, मतलब कि किस विधि में शिक्षक कथावाचक की तरह आचरण करता है? तुलना विधि में करता है, टीका विधि में करता है, व्यास विधि में करता है, या फिर दंडान्वय विधि में करता है। तो कस्मिन् विधौ शिक्षकः कथावाचकाः एव आचरणं करोति, किस विधि में शिक्षक कथावाचक की तरह आचरण करता है? तो ये व्यास विधि रहेगी। इसका सही उत्तर क्या होगा? व्यास विधि में कथावाचक की तरह आचरण करता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्राथमिक स्तरे पद्य शिक्षणस्य विधि न अस्ति। प्राथमिक शिक्षक प्राथमिक स्तर में पद्य शिक्षण की विधि नहीं है। तो स्तर कौन सा है? प्राथमिक स्तर है। प्राथमिक स्तर पर पद्य शिक्षण से पद्य शिक्षण की विधि ही न अस्ति, विधि नहीं है। तो गीत विधि नहीं है, अभिनय विधि नहीं है, अनुवाद विधि नहीं है, या फिर व्याख्या विधि नहीं है। तो प्राथमिक स्तर पर पद्य शिक्षण की पूछा है, हाँ ध्यान रखना आप लोग, पद्य शिक्षण पूछा है, प्राथमिक स्तर पर पद्य शिक्षण की विधि कौन सी नहीं है। और जब प्राथमिक शिक्षक की बात आती है तो व्याख्या विधि जो यहाँ पर ऑप्शन में दिया हुआ है ये होगा इसका सही उत्तर, क्योंकि गीत विधि तो ठीक है प्राथमिक स्तर के लिए है, अभिनय विधि भी है और भाषानुवाद भी है, लेकिन व्याख्या विधि प्राथमिक स्तर के लिए नहीं है, ये होगा इसका सही उत्तर।
आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं। कस्मिन् विधौ पद्यांतर्गत पद्या हाँ कस्मिन् विधौ पद्यांतर्गत आगतस्य प्रत्येक शब्दस्य मातृभाषायाम अनुवादः क्रियते। मतलब कि किस विधि में पद्य के अंतर्गत आए हुए शब्दों का आए हुए प्रत्येक शब्द का मातृभाषा में अनुवाद किया जाता है। तो प्रत्येक विधि में मतलब कस्मिन् विधौ कस्मिन् किस विधि में पद्य के अंतर्गत आए हुए प्रत्येक शब्द का मातृभाषा में अनुवाद किया जाता है। गीत विधि, अभिनय विधि, व्याख्या विधि या फिर भाषानुवाद विधि। तो बिल्कुल सामान्य सी बात है, व्याख्या विधि एक ऐसी विधि है जहां पर मातृभाषा में अनुवाद किया जाता है। सीधा सीधा ये जो है ऑप्शन ये होगा अपना सही उत्तर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है कस्मिन् विधौ शिक्षकः शब्दानां मूल शब्दं मूल धातुम उपसर्गान प्रत्ययान विश्लेषणं कृत्वा अध्यापयति। क्या कह रहे हैं, ध्यान से देखना है। कस्मिन् विधौ किस विधि में शिक्षक शब्दान शब्दों को, मूल शब्द मूल शब्द मूल शब्दों को, मूल धातु मूल धातु को, उपसर्गान और उपसर्गों को, प्रत्यय और प्रत्ययों का विश्लेषण कृत्वा विश्लेषण करके अध्यापयति अध्यापन कराता है। किस विधि में शिक्षक मूल शब्द, मूल धातु, उपसर्ग और प्रत्ययों का विश्लेषण करके अध्यापन कराता है। तो कहाँ पर कराता है, कौन सी विधि में कराता है, ये बताना है आपको। उद्बोधन विधि में, प्रश्नोत्तर विधि में, या फिर व्युत्पत्ति विधि में, या टीका विधि में। क्या होगा इसका सही उत्तर? व्युत्पत्ति विधि, ये रहेगा इसका सही उत्तर। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है गद्य विधा वर्तते, मतलब कि जो गद्य विधा है वो कही जाती है, गद्य विधा वर्तते उपन्यास, निबंध, आत्मकथा या सर्वे। तो सामान्य सी बात है, गद्य विधा जो है सभी हैं ये, उपन्यास भी आता है, निबंध भी आता है, आत्मकथा भी गद्य विधा के अंतर्गत आती है, सभी रहेगा इसका उत्तर। आगे चलते हैं, प्रश्नोत्तर विधेय प्रतिपादकः वर्तते। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न और कई बार पूछा जा चुका होगा ये तो। प्रश्नोत्तर विधि के प्रतिपादक हैं, कौन है प्रश्नोत्तर विधि के प्रतिपादक? ऑप्शन दिए हुए हैं अरस्तु, अरस्तु महोदय, सुकरातः, सुकरात महोदय, प्लेटो, प्लेटो महोदय, या फिर आचार्य मम्मटः। तो सही उत्तर इसका क्या रहेगा? प्रश्नोत्तर विधि के प्रतिपादक जो हैं वो सुकरात महोदय हैं। कौन से? सुकरात महोदय, ये होगा सही उत्तर। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आगमन विधेय शिक्षण सूत्रम न वर्तते, आगमन विधि का शिक्षण सूत्र नहीं है। उदाहरणात् नियमं प्रति, प्रत्यक्षात् प्रमाणं प्रति, मूर्तात् अमूर्तं प्रति, सूक्ष् सूक्ष्मात् स्थूलं प्रति। ध्यान से देखिए, आगमन विधि की यहाँ पर चर्चा की जा रही है। आगमन और निगमन दो विधियां होती हैं, ध्यान से। तो आगमन विधि में तो उदाहरण से कहाँ पर नियम की ओर जाते हैं और निगमन में नियम से उदाहरण की ओर जाते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा इसका सही उत्तर? यहाँ पर ना बताना है, आगमन विधि शिक्षण सूत्रम ना।
तो ठीक है, ये तो पहला वाला ठीक है, इसका ही है। प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर भी आगमन विधि का है, मूर्त से अमूर्त की ओर भी है, लेकिन सूक्ष्मात स्थूलम प्रति नहीं है। ये हो जाएगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। निगमन विधि के बारे में दिया है, निगमन विधेय शिक्षण सूत्रम अस्ति। अब आपको यहाँ पर इसका उल्टा छांटना है जो पहले विधि दी हुई थी। तो निगमन विधि में तो बताना ही है कि निगमन विधि मतलब कि इसका शिक्षण सूत्र है। तो प्रमाणात् प्रत्यक्षम प्रति जो पहला ऑप्शन अपन को दिख रहा है, अपना आंसर यही सही है। और निगमन विधि जो है, निगमन विधि का शिक्षण सूत्र कहा गया है प्रमाणात् प्रत्यक्षम प्रति, मतलब कि प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर, प्रमाण से प्रत्यक्ष की ओर। ये सारे के सारे नहीं होंगे, ये दूसरी विधि के जो अपन ने पहले ऊपर पढ़े हुए हैं। का प्रकारिका क्रिया, शिक्षा का प्रकारिका क्रिया मतलब शिक्षा जो है वह किस प्रकार की क्रिया है। ऑप्शन दिए हुए हैं गत्यात्मिका, क्या गत्यात्मक क्रिया है, या फिर स्थिरताभूता, स्थिरताभूत क्रिया है, यादृच्छिकी क्रिया है, या फिर एतासु ना कापी। सही उत्तर क्या रहेगा? शिक्षा एका गत्यात्मिका, ये रहेगा सही उत्तर, गत्यात्मिका प्रकारिका क्रिया, मतलब कि गत्यात्मिका क्रिया है, हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है शिक्षा, ये कह रहे हैं। दूसरे प्रश्न पर चलते हैं, अध्यापकस्य वास्तविक कार्यम किम स्यात्, मतलब कि अध्यापक का वास्तविक कार्य क्या हो। दिया हुआ है छात्रगत प्रतिभायाः यथा साध्य विकास संपादनम। देखिए आप लोगों को ऑप्शन को ध्यान से देखना है और पहली बार में ही कभी-कभी ऑप्शन अपन को सही मिल जाता है और कई ऑप्शन तो गलत दे दिए होते हैं, ऐसे ही लिख देते हैं कि छात्र थोड़ा सा कंफ्यूज हो और ऑप्शन वो ठीक तक भी नहीं होता है। तो छात्रगत प्रतिभायाः यथासाध्य विकास संपादन मतलब छात्र के अंदर जो प्रतिभा छुपी हुई है उस प्रतिभा का यथासंभव विकास करना, यथासाध्य विकास करना जितना शिक्षक के बस में है। आगे कह रहे हैं छात्राणाम अनुशासनहीनतायाः समाप्तिकरणम, छात्रों की अनुशासनहीनता का समाप्त करना। तो ये पहला अपन को दिख गया है, यही सही उत्तर ज़्यादा लग रहा है। शिक्षक मांग करणम, आगे दिया है परीक्षासु छात्राणाम उत्तारणम, तो ये तो बिल्कुल सही गलत होंगे दोनों। तीस ये भी ये थोड़ा सा लग रहा था, लेकिन ये भी इस ऑप्शन के आगे थोड़ा सा कमज़ोर लग रहा है, तो ये रहेगा इसका सही उत्तर। जो फर्स्ट नंबर का है ये ऑप्शन जो है वो ठीक रहेगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। शिक्षा अनिवार्या भवति, शिक्षा जो है वो अनिवार्य होती है। शिक्षा अनिवार्या भवति, अनिवार्य होती है किस लिए? संस्कृत्युत्थानाय, मतलब कि संस्कृत के उत्थान के लिए अनिवार्य है शिक्षा। दूसरा ऑप्शन दिया है राष्ट्रीय, ध्यान से, राष्ट्रीय राष्ट्रीय प्रगत्यै या फिर राष्ट्र की प्रगति होना चाहिए था, यहाँ पर मिसप्रिंट है, राष्ट्र की प्रगति के लिए अनिवार्य है, या फिर सर्वांगीण विकासाय, सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक है, या फिर एतेभ्यः सर्वेभ्यः। तो शिक्षा जो है इन सभी के लिए अनिवार्य है। तो ये जो चौथा ऑप्शन दिया हुआ है ये रहेगा इसका सही उत्तर।
आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं। समासे अध्यापकस्य स्थितिः कीदृशी स्यात्, मतलब कि समास में अध्यापक की स्थिति किस प्रकार की हो? तो प्रशासकवत, प्रशासक की तरह होनी चाहिए, या फिर आदर्श पुरुष, पुरुषक्तः, या फिर आदर्श पुरुष के समान हो, या फिर नेतृत्ववत हो, या फिर सामान्य जनयत, मतलब कि सामान्य लोगों के समान हो। तो एक आदर्श पुरुष के समान होनी चाहिए अध्यापक की स्थिति। तो यहाँ पर समासे लिखा है, समाजे होना चाहिए, समाजे। हाँ बिल्कुल, समासे मैंने भी गलत पढ़ दिया है, समाजे है, क्योंकि समास में तो कहीं होगा नहीं स्थिति का। तो समाजे अध्यापकस्य स्थिति आदर्श पुरुषक्तः, मतलब आदर्श पुरुष की तरह होनी चाहिए। आगे चलते हैं, प्रायोगिक परीक्षा परीक्षया परीक्षन्ते, मतलब कि प्रायोगिक परीक्षा में परीक्षा होती है, किसकी परीक्षा होती है? ना किमपि किसी की नहीं, या फिर दक्षता की, या फिर मौखिक अभिव्यक्ति की, या फिर कौशलानी। तो जो प्रायोगिक परीक्षा है उसमें कौशलों की परीक्षा होती है, ये होगा इसका सही उत्तर। चलते हैं अगले प्रश्न पर। थोड़े से प्रश्न कठिन लग रहे होंगे आप लोगों को। छात्राणाम समस्या निवारणे शिक्षकस्य कतमो गुणोत्यावश्यकः, मतलब कि छात्रों की समस्या का निवारण करने के लिए शिक्षक में या फिर शिक्षक के कौन से गुण बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं? तो ज्ञान का गुण, कौशल बहुत आवश्यक है, या फिर रुचि आवश्यक है, या फिर क्रोध आवश्यक है। तो क्रोध तो बिल्कुल से ही यहाँ पर अलग हो जाएगा। तो छात्रों की समस्या को दूर करने के लिए शिक्षक शिक्षक का कौन सा गुण बहुत ज़्यादा आवश्यक है? ज्ञान का गुण ऑप्शन में एक और दिया हुआ है, आगे कौशल दिया हुआ है, रुचि दी हुई है। तो रुचि है यहाँ पर, ये रुचि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, रुचि होना आवश्यक है। तो ये रहेगा इसका सही उत्तर। छात्रों की समस्या का निवारण तभी हो सकता है जब उसमें रुचि आए। आगे चलते हैं। शिक्षायाः सर्वोत्कृष्ट उद्देश्यम किम? शिक्षा का सर्वोत्कृष्ट उद्देश्य क्या है? तो बताना है सुनागरिक निर्माणम, अच्छा नागरिक बनाना, व्यवसाय निष्ठावर्धनम, व्यवसायनिष्ठ आदमी या फिर व्यक्ति बनाना, या फिर उपाधि लाभ, उपाधि का लाभ, केवल उपाधियां देना, या फिर धनोपार्जनम, धनोपार्जन। तो शिक्षा का जो सर्वोत्कृष्ट उद्देश्य है वो रहेगा सुनागरिक निर्माणम, मतलब कि अच्छे नागरिक का निर्माण करना, ये रहेगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। श्रेष्ठ मूल्यांकन परीक्षणस्य विशेषता अस्ति। श्रेष्ठ मूल्यांकन परीक्षण की विशेषता क्या होगी? तो श्रेष्ठ मूल्यांकन परीक्षण की यहाँ पर बात की जा रही है, तो उपयोगिता, विश्वसनीयता, बिल्कुल मूल्यांकन की उपयोगिता होनी चाहिए, विश्वसनीयता हो, वैद्यता भी हो। तो एते सर्वे, ये सभी जो ऑप्शन दिए हैं ये रहेंगे इसके सही उत्तर। तो ये चौथा जो है ये सही उत्तर रहेगा। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर दिया हुआ है शिक्षकेन कक्षासु पृच्छत प्रश्नम भवेत, मतलब कि शिक्षक के द्वारा कक्षा में पूछे गए प्रश्न हों, तो कैसे प्रश्न हों शिक्षक के द्वारा कक्षा में जो पूछे गए हों वो सार्थक, संक्षिप्तः, स्पष्टः, शुद्धः व, सार्थक हों, संक्षिप्त हों, स्पष्ट हों और शुद्ध हों, ऐसे प्रश्न हों, ठीक है। अशुद्ध नहीं होना चाहिए, सरल भी ना हो ना कठिन हो। तो जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर यही होगा इसका सही उत्तर, फर्स्ट आंसर रहेगा ये। <clears throat> आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अन्वेषण प्रश्नेषु पुनर्निर्देशन कदा क्रियते, जो अन्वेषण प्रश्न है उनमें पुनर्निर्देशन कब किया जाता है? तो अन्वेषण प्रश्नों की चर्चा की जा रही है जिन्हें खोज प्रश्नों के नाम से भी जानते हैं। यदा छात्र यदा छात्रः उत्तरं ददाति, जब छात्र उत्तर देता है। यदा छात्र उत्तरं न ददाति, जब छात्र उत्तर नहीं देता है। यदा छात्र आशिकम अपूर्णम अशुद्धम वा उत्तरं ददाति, हाँ ये है, मतलब कि आंशिकम यहाँ पर कर लें, आंशिक उत्तर देता है, अपूर्ण उत्तर देता है, और जब अशुद्ध उत्तर देता है तो फिर पुनर्निर्देशन की जरूरत है वहां पर। हाँ, अन्वेषण प्रश्नों में पुनर्निर्देशन की वहां पर जरूरत आ जाती है। तो ये होगा यहाँ पर जो तीसरा दिया हुआ है ये ऑप्शन ठीक होगा। आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक नॉर्मल सा प्रश्न है, का आपत्सु बुद्धिदात्री, मतलब कि जब समस्याएं होती हैं तो उनमें बुद्धि देने वाला कौन होता है, ये पूछ रहे हैं। समुचित शिक्षा, मित्र मंडली, विलास या फिर एतासुन कापी, इनमें से कोई भी ये कह रहे हैं। तो ये तो गलत है, एतासु ना कापी करना था यहाँ पर, ये ऑप्शन भी गलत टाइपिंग है थोड़ी सी, कोई दिक्कत नहीं है। एतासु ना कापी मतलब इनमें से कोई नहीं, तो ये तो बिल्कुल से गलत है। विलास तो गलत होगा ही, मित्र मंडली भी गलत है। तो समुचित शिक्षा जो है वो बहुत समस्याओं में भी बुद्धिदात्री होती है, बुद्धि को देने वाली होती है। आगे, मौखिक परीक्षायाः उपयोगः कः, मौखिक परीक्षाओं में क्या उपयोगी है? मानसिक शक्तेः परीक्षणम, मानसिक शक्तियों का परीक्षण, सामाजिक परिस्थितेः खगमनम, मतलब कि सामाजिक परिस्थितियों का यहाँ भी थोड़ा सा मिसप्रिंट है कुछ, तो सामाजिक परिस्थितियों को जानना ये भी कह सकते हैं। भाव प्रकाशन, भावों का प्रकाशन, शक्ति ही मूल्यांकन, भाव का प्रकाशन और शक्ति के अनुसार मूल्यांकन। एत किमपि नास्ति, इनमें से कोई नहीं है। तो मौखिक परीक्षायाः उपयोगः कः, तो मौखिक परीक्षा का जो उपयोग होता है वो भाव प्रकाशन और शक्ति के अनुसार मूल्यांकन, ये होगा ये तीसरा वाला सही।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। मूल्यांकनस्य प्रयोगे श्रेण्यः सन्ति, मतलब कि मूल्यांकन के प्रयोग में श्रेणियां होती हैं। तो कौन सी श्रेणियां होती हैं पूछ रहे हैं, कैसी श्रेणी होनी चाहिए मूल्यांकन के प्रयोग में। उत्तम, संतोषजनक, सामान्य, निम्न च, मतलब कि उत्तम हो, उत्तम श्रेणी हो, मूल्यांकन की संतोषजनक हो, सामान्य हो और निम्न भी हो, ये कह रहे हैं। दूसरा कह रहे हैं उत्तम, निम्न च, उत्तम हो और निम्न भी हो, दूसरा कह रहे हैं। तीसरा कह रहे हैं उत्तम और संतोषजनक हो, हाँ ये ठीक थोड़ा सा लग रहा है। एते सर्वे, तो इस ऑप्शन में एते सर्वे तो थोड़ा सा अपन को अजीब सा लग रहा है, ये नहीं हो सकता है। लेकिन जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है मूल्यांकनस्य प्रयोगे श्रेण्या, तो ये सभी श्रेणियां होती हैं मूल्यांकन के प्रयोग की, ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, शिक्षणे मूल्यांकनस्य उपयोगिता अस्ति, मतलब कि शिक्षण में मूल्यांकन की उपयोगिता है। क्या उपयोगिता है शिक्षण में मूल्यांकन की? चयन, शैक्षिक निर्देशन, अधिगमार्थम प्रेरणा, अधिगम के लिए प्रेरणा, या फिर एते सर्वे। तो शिक्षण में मूल्यांकन की उपयोगिता है, पूछ रहे हैं शिक्षण में मूल्यांकन की उपयोगिता क्या है, ये बताना है। तो ठीक है, चयन भी है, शैक्षिक निर्देशन भी है, अधिगम के लिए भी, एते सर्वे जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर दिया हुआ है मूल्यांकनस्य वैशिष्ट्यम वर्तते, मूल्यांकन का वैशिष्ट्य है। तो मूल्यांकन के वैशिष्ट्य के बारे में यहाँ पर पूछा है, मूल्यांकन का वैशिष्ट्य क्या है? सामाजिक प्रक्रिया, सामाजिक प्रक्रिया है, अनवरत प्रक्रिया, अनवरत प्रक्रिया है, निर्णा निर्णयात्मक प्रक्रिया, निर्णयात्मक प्रक्रिया है, या फिर एते सर्वे, ये सभी। तो क्या हो जाएगा, जो लास्ट ऑप्शन दिया है एते सर्वे, ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, शिक्षण विधि ही नास्ति, मतलब कि शिक्षण विधि नहीं है। कौन सी यहाँ पर शिक्षण विधि नहीं है? तो सूक्ष्म शिक्षण ये तो है, व्याख्यान भी एक विधि है, वाद विवाद थोड़ा सा अलग है, यहाँ पर भाषणम भी एक विधि है। तो ये वाद विवाद एक विधि नहीं है, एक प्रतियोगिता के अंदर अपन इसे समाहित कर लेते हैं। तो शिक्षण विधि ही नास्ति, तो ये जब प्रश्न पूछा जाएगा तो वाद विवाद जो है ये रहेगा इसका, इसका सही उत्तर कि वाद विवाद जो है वो प्रतियोगिता के अंतर्गत नहीं आती है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, क्या दिया हुआ है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया मुख्य रूपेण कस्योपरि निर्धारिता अस्ति, मतलब कि जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया वह किसके ऊपर निर्धारित होती है, किस पर मुख्य रूप से आधारित होती है, ये कह रहे हैं। तो क्रीड़ायाम खेलने पर, पाठ्यक्रमे पाठ्यक्रम पर, बालके बालक पर, या फिर शिक्षके शिक्षक पर। तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया मुख्य रूप से किस पर आधारित होती है? बालके, ये रहेगा इसका सही उत्तर, मतलब कि बालक पर आधारित होती है।
चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है निदानस्य अर्थमस्ति अधिगम विषयकम काठिन्यम दोषान च दूरीकरणम। क्या कह रहे हैं? निदानस्य अर्थमस्ति मतलब कि निदान का अर्थ है अधिगम विषयक काठिन्य दोषों को दूर करना। इति परिभाषा अस्ति। यह परिभाषा किसकी है? सिम्पसन महोदय की है, व्रॉफी महोदय की है, मार्शेल महोदय की या फिर सीबी गुड महोदय की है। तो किसकी परिभाषा है ये आपको यहाँ पर बताना है, किस किन महोदय की ये परिभाषा है। <clears throat> सही उत्तर रहेगा सी बी गुड महोदय ये। तो आप लोग ये परिभाषाएं भी अलग से एक पेज पर लिखते जाएं, जिससे कि परिभाषाएं भी यदि पूछी जाती हैं तो वो भी आप लोग बता सकें। ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। आगे प्रश्न दिया हुआ है संस्कृत शिक्षण से प्रमुखा समस्या का, मतलब कि संस्कृत शिक्षण की प्रमुख समस्या क्या है ये बताना है आपको। तो संस्कृत शिक्षण से प्रमुखा समस्या का कौन सी है प्रमुख समस्या? भेदपूर्ण शिक्षणम, भेदभावपूर्ण शिक्षणम ये कह रहे हैं। हाँ, एक ये समस्या हो सकती है। संसाधनानाम अभावः भी कह सकते हैं यहाँ पर, दोषपूर्ण पद्धति या फिर अशिक्षा। तो संस्कृत शिक्षण की प्रमुख समस्या है दोषपूर्ण पद्धति, ये होगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया है अधिगम साधनम नास्ति, मतलब कि अधिगम जो है वो साधन नहीं है, अधिगम साधन नहीं है। किसका साधन नहीं है अधिगम? तो आकाशवाणी जो है मतलब कि अधिगम साधनम नास्ति, अधिगम का साधन नहीं है ये कह सकते हैं अपन। तो अधिगम का साधन आकाशवाणी है, पुस्तक भी है, फल नहीं है, दूरदर्शन भी है। तो सीधा सीधा उत्तर अपन को यहाँ पर एक ही मिल गया कि जो फल दिया हुआ है ये इन्होंने सीधा गलत दे दिया आपको, तो ये गलत रहेगा यहाँ। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। शिक्षण सूत्राणाम प्रयोगेण शिक्षणम भवति, मतलब कि शिक्षण सूत्रों के प्रयोग के द्वारा शिक्षण होता है। कैसा होता है शिक्षण? शिक्षण विधियों मतलब शिक्षण सूत्रों के प्रयोग से। तो अरुचिकर होता है क्या? तो ये तो बिल्कुल से गलत हो जाएगा। अपठनीय होता है क्या? ये भी गलत हो जाएगा। शक्तिशाली होता है क्या? ये भी गलत हो जाएगा। प्रभावशील, बिल्कुल ये अपन को ऑप्शन सही दिख रहा है, प्रभावशील होता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दिया हुआ है प्रारंभिक स्तरे कस्मिन् सूत्रस्याधारणेन पठनीयम पाठनीयम, मतलब कि प्रारंभिक स्तर पर किस सूत्र के आधार पर पढ़ाना चाहिए। तो किस सूत्र, किस शिक्षण सूत्र के आधार पर शिक्षक छात्रों को पढ़ाए? सरलात् कठिनम प्रति, सरल से कठिन की ओर, पूर्णात् अंशम प्रति, पूर्ण से अंश की ओर, अनुभवात् तर्कम प्रति, अनुभव अनुभव से तर्क की ओर, या फिर ज्ञाताद अज्ञातम प्रति। तो सही उत्तर क्या रहेगा? अनुभवात् तर्कम प्रति। प्रारंभिक स्तर की बात की जा रही है तो ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं। नाटक शिक्षणस्य प्रमुख विधि ही अस्ति, मतलब कि नाटक शिक्षण की प्रमुख विधि यहाँ पर बताना है आपको। नाटक शिक्षण की प्रमुख विधि कौन सी होगी? <clears throat> व्याख्या विधि दी है, कक्षा अभिनय विधि दी है, आदर्श अभिनय विधि दी है, या फिर एते सर्वे। तो जब नाटक शिक्षण की श्रेष्ठ विधियों की बात आती है तो आदर्श अभिनय विधि जो है ये होगा इसका सही उत्तर। है संरचनात्मक उपागमे क्रियते, मतलब संरचनात्मक उपागम जो है उसमें किया जाता है। क्या किया जाता है? वाक्यानाम संक्षिप्तीकरणम, वाक्यों का संक्षिप्तीकरण किया जाता है। वाक्यानाम संरचना, वाक्यानाम संरचना, वाक्यों की संरचना की जाती है। वाक्यानाम अनुवादः, वाक्यानाम अनुवादः, वाक्यों का अनुवाद किया जाता है, या फिर सूत्राणाम व्याख्या, सूत्रों की व्याख्या की जाती है। तो जो संरचनात्मक उपागम है, संरचनात्मक उपागम में वाक्यानाम संरचना, वाक्यों की संरचना की जाती है संरचनात्मक उपागम में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है विषय केंद्रित उपागमे अधिगमानुभवाः संबद्धाः भवन्ति। मतलब कि जो विषय केंद्रित उपागम है तो उस उपागम में, विषय केंद्रित उपागम में अधिगम अनुभव संबद्ध होता है। कैसा संबद्ध होता है? छात्र रुचि भी छात्रों की रुचियों से संबद्ध होता है, पाठ्यक्रमेण पाठ्यक्रम से संबद्ध होता है, अध्यापक विषय दक्षतया अध्यापक की विषय दक्षता से संबद्ध होता है, या फिर शैक्षिक प्रविधिना शैक्षिक प्रविधि से संबद्ध होता है। तो विषय केंद्रित उपागम जो है उसमें अधिगम अनुभव संबद्ध होता है। तो देखिए विषय केंद्रित उपागम की चर्चा है, विषय से केंद्रित है, तो जब विषय केंद्रित की बात आती है इस उपागम की तो पाठ्यक्रम जो है वो इसका समर्थन करता है। मतलब कि पाठ्यक्रम एक ऐसा चीज़ है जो कि विषय केंद्रित उपागम है, उसमें पूरा कंप्लीट विषय होता है। तो ये रहेगा जो वी है सही उत्तर रहेगा अपना। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है यद्यपि इति पदे संयुक्त संयुक्त संयुक्ताक्षरः अस्ति। मतलब कि यद्यपि जो शब्द दिया हुआ है इसमें संयुक्त अक्षर है। क्या है संयुक्त? ये द्या दिया है संयुक्त अक्षर, तो यहाँ पर अलग अलग अपन को देखना है। यहाँ या और दा है तो ये गलत होगा, पा और दा भी गलत होगा, या और पा ये दिया हुआ है, दा और या मिलके क्या बनता है? द्या बनता है शब्द, तो ये रहेगा इसका सही उत्तर। चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है संप्रेषणोपागमे भाषा दक्षता अस्ति। मतलब कि संप्रेषण उपागम में भाषा की दक्षता है। तो विषय वस्तुनः संश्लेषणम, विषय वस्तुनः संश्लेषण क्षमता, विषय वस्तु की संश्लेषण क्षमता, या फिर भाषा संश्लेषण कौशलम, या फिर भाषा संश्लेषण कौशल, या फिर भाषायाः प्रवाहि प्रवाहिता, भाषा की प्रवाहिता, या फिर भाषायाः व्याकरण ज्ञानम। तो संप्रेषण उपागम में जब भाषा की दक्षता की बात की जाती है तो वहाँ पर विषय वस्तु के विश्लेषण क्षमता पर ज़्यादा जोर दिया जाता है, तो ये रहेगा।
जो पहला है पहला ही रहेगा सही उत्तर। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, यहाँ पर दिया हुआ है प्राथमिक स्तरे वाचन क्षमतायाः आकलनार्थं प्रभावशाली विधिः अस्ति। मतलब कि प्राथमिक स्तर पर वाचन क्षमता का आकलन करने के लिए प्रभावशाली विधि है, कौन सी विधि है? कथा आधारित लिखित कार्यम, कथा के आधार पर लिखित कार्य, पठित सामग्री अधिकृत्य साक्षात्कारम, पठित सामग्री को आधारित करके साक्षात्कार करना, या फिर सार लेखन संबद्धम प्रयोजनात्मकम कार्यम, सार संबद्ध, सार लेखन संबद्ध प्रयोजनात्मक कार्य, या फिर शब्दार्थ अधिकृत्य भाषा क्रीड़ा, शब्दार्थ को लेकर के भाषा क्रीड़ा। तो प्राथमिक स्तर पर जब वाचन क्षमता का आकलन करने के लिए प्रभावशाली विधि की बात की जाएगी तो वाचन क्षमता के लिए यहाँ पर पूछा है वाचन क्षमता, तो सही उत्तर क्या रहेगा? सार लेखन संबद्ध, सार लेखन संबद्ध प्रयोजनात्मक कार्य। यहाँ पर इस प्रकार के कार्य होंगे प्रयोजनात्मक कार्य, तो सी रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है व्याकरण शिक्षणस्य सर्वाधिकोपयुक्त विधि मन्यते। मतलब कि व्याकरण शिक्षण की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? तो ऑप्शन दिए हुए हैं पाठ्य पुस्तक विधि, अनुवाद विधि, आगमन निगमन विधि या फिर मौखिक विधि। तो सी रहेगा इसका सही उत्तर। जो व्याकरण शिक्षण है उसकी जो सर्वाधिक उपयुक्त विधि है आगमन निगमन विधि मानी जाती है। आगे चलते हैं व्याकरण शिक्षणस्य, हाँ ये हो चुका है, अगले प्रश्न पर चलते हैं। आगमन विधौ भवति, आगमन विधि में होता है, क्या होता है आगमन विधि में? अनुवादः, अनुवाद होता है। प्रथमम उदाहरणानि तदनंतरम नियमीकरणम, पहले उदाहरण होते हैं बाद में नियमीकरण होता है। प्रथमम नियमीकरणम तदनंतर उदाहरणानि, पहले नियमीकरण मतलब कि नियमीकरण करते हैं, पहले नियम आते हैं उसके बाद में उदाहरण आते हैं, या फिर व्याख्या, या फिर व्याख्या होती है। तो जो आगमन विधि है, तो आगमन विधि के बारे में सभी लोग जानते ही हैं कि आगमन विधि में पहले क्या होता है, आगमन विधौ भवति, पहले उदाहरण आते हैं। आगमन विधि में पहले उदाहरण आते हैं और फिर उदाहरणों के बाद जो है नियमीकरण किया जाता है। तो सही उत्तर क्या रहेगा, ये बी। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है भाषा शिक्षणस्य कः विधि छात्रान् तया भाषायाः परस्परम अंतःक्रियार्थं प्रेरयति प्रेरयति। मतलब कि भाषा शिक्षण के या फिर भाषा शिक्षण की कौन सी विधि छात्रों को उसकी भाषा में परस्पर अंतर अंतःक्रिया के लिए प्रेरित करती है। तो कौन सी विधि है वो, भाषा शिक्षण की कौन सी विधि है जो छात्रों को भाषा छात्रों की छात्रों को उसी भाषा में परस्पर अंतःक्रिया के लिए प्रेरित करती है।
क्या होगा इसका सही उत्तर? ध्यान से पहले प्रश्न देखना है, बाद में उसको उत्तर देने की कोशिश करना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हुए हैं, व्याकरण अनुवाद विधि, जिसका नाम भंडारकर विधि के नाम से भी जिसे जाना जाता है, दूसरा दिया हुआ है अनुवाद विधि, और तीसरा उसी क्रम में दिया हुआ है संप्रेषणात्मक विधि, और चौथा दिया हुआ है अनौपचारिक विधि। तो सही क्या रहेगा? संप्रेषणात्मक विधि। संप्रेषणात्मक विधि में यह कार्य होगा। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है संभाषणस्य योग्यतायाः विकासे सहायिका विधि अस्ति। मतलब कि संभाषण की योग्यता का विकास करने के लिए या फिर विकास में संभाषण की योग्यता के विकास में सहायक विधि कौन सी है? सूत्र विधि है क्या? ऑप्शन दिए हैं, व्याख्या विधि है, कंठस्थीकरण विधि है, या फिर भाषा संसर्ग विधि है। तो सही उत्तर क्या रहेगा? ध्यान से प्रश्न को आप लोग समझ लें। और प्रश्न में दिया क्या हुआ है, संभाषणस्य योग्यतायाः विकासे, मतलब कि संभाषण के की योग्यता के विकास में, संभाषण की योग्यता ऐसा भी अपन समझ सकते हैं। तो विकास में कौन सी विधि सहायक होगी? क्या रहेगा इसका सही उत्तर? तो सही उत्तर रहेगा इसका डी, जो कि भाषा संसर्ग विधि है। तो संभाषण की योग्यता का विकास करने में ये सहायक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है कस्याम विधौ उदाहरणैः नियमं प्रति शिक्षण सूत्रस्य अनुसरणं क्रियते। मतलब कि क्या कह रहे हैं, वह कौन सी विधि है जहां पर उदाहरण से नियमों की ओर जो शिक्षण सूत्र है इसका अनुसरण किया जाता है। ऑप्शन दिए हुए हैं आगमन विधौ आगमन विधि में, संभाषण विधौ, ध्यान से संभाषण विधौ संभाषण विधि में, आगमन विधौ आगमन विधि में, पाठ्यपुस्तक विधौ पाठ्यपुस्तक विधि में, या फिर निगमन विधौ। तो सीधी बात है, सभी को पता ही है कि ये आगमन विधि में होता है। पहले उदाहरण प्रस्तुत होते हैं, फिर उसके बाद में नियमों पर पहुंच जाते हैं, या फिर उदाहरणों से नियम बनाता है छात्र। आगे चलते हैं, दंडान्वय विधौ दंड कस्य सूचकः। जो दंडान्वय विधि है, दंडान्वय विधि में दंड शब्द जो, जो है ये किसका सूचक है? तो आप लोगों को पता ही है, ये प्रश्न पहले भी रिपीट हुआ है कई बार और पूछा भी गया है। दंडान्वय विधौ दंड शब्द जो है वो किसका सूचक है? तो वाक्य शब्द का सूचक है दंड शब्द। जहाँ पर आ, हाँ दंडान्वय विधि में, हाँ ठीक, वाक्य जो है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। खंडान्वय विधेः प्रयोगम क्रियते। खंडान्वय विधि में प्रयोग किया जाता है या फिर खंडान्वय विधि का प्रयोग किया जाता है, कहाँ पर किया जाता है? गद्य शिक्षण गद्य शिक्षण में, पद्य शिक्षण पद्य शिक्षण में, कथा शिक्षण कथा शिक्षण में, या फिर नाटक शिक्षण नाटक शिक्षण में। तो खंडान्वय विधि का जो प्रयोग है सभी को पता है, दंडान्वय और खंडान्वय जो विधियां हैं ये पद्य शिक्षण की विधियों के अंतर्गत आती हैं।
पद्य शिक्षणस्य विधिरस्ति, पद्य शिक्षण की विधि कौन सी है? यहाँ पर वाक्य प्रयोग, गहन पठनम, भाष्य विधि या फिर अनुलेखन विधि। तो यहाँ पर पूछा क्या है, पद्य शिक्षण की विधि पूछी है, तो ऑप्शन में एक विधि अपन को सही दिख रही है, सी, ये वाली भाष्य विधि जो है ये पद्य शिक्षण की विधि है। और इन सभी विधियों के बारे में अपन पहले पढ़ चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के वो वीडियोस देखें और जितने भी वीडियोस अभी तक अपलोड हुए हैं आपको सारे देखना है, जिससे कि आपका अभ्यास बहुत बढ़िया हो जाए और पेडागॉजी से संबंधित कोई भी प्रश्न आए सीधे आपका उत्तर निकलना चाहिए और वो भी सही। आगे चलते हैं, छात्राणाम लेखन कौशलस्य मूल्यांकनार्थम किम आवश्यकम, मतलब कि छात्रों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए क्या आवश्यक है। तो लेखन संदर्भे प्रतिपुष्टि दानम अवलोकनम च, मतलब कि लेखन के संदर्भ में प्रतिपुष्टि देना और अवलोकन करना। आगे दिया है शब्द चयन प्रकरण संबंधे परिसीमित विकल्पाः, मतलब कि शब्द के चयन में और प्रकरण के संबंध में परिसीमित विकल्प देना, या फिर व्याकरण के व्याकरणार्थम विशिष्ट स्थानम, व्याकरण के लिए विशिष्ट स्थान देना, या फिर छात्रेभ्यः मौखिक अभिव्यक्त्यर्थम औपचारिक रूपेण औपचारिक रूपेण अवसराणां प्रदानम, मतलब कि छात्रों को मौखिक छात्रों की मौखिक अभिव्यक्ति के लिए औपचारिक रूप से अवसर प्रदान करना, ये रहेगा सही। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? छात्रों छात्राणाम लेखन कौशलस्य मूल्यांकनार्थम किम आवश्यकम, छात्रों में लेखन कौशल के मूल्यांकन के लिए क्या आवश्यक है? तो सही उत्तर इसका रहेगा बी, जो कि शब्द चयन प्रकरण संदर्भे परिसीमित विकल्पाः, ये रहेगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है भाषण लेखन कौशल संबद्ध निमित्तम भावपूर्ण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया संबद्धे स्तः। क्या कह रहे हैं? भाषण भाषण लेखने कौशल संबद्ध निमित्तम, भाषण लेखन के लिए कौशल से कौशल के संबद्ध निमित्त भावपूर्ण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया संबद्धे स्तः, जो भावपूर्ण शिक्षण अधिगम प्रक्रिया होती है वो कैसी है? तो रचनात्मक मूल्यांकन, रचनात्मक मूल्यांकन के द्वारा होती है, योगात्मक मूल्यांकन, योगात्मक मूल्यांकन के द्वारा होती है, या फिर वार्षिक परीक्षा या वार्षिक परीक्षा के द्वारा होती है, या फिर सत्रीय परीक्षा या सत्रीय परीक्षा के द्वारा होती है। तो सही उत्तर क्या रहेगा इसका? ए, जो कि रचनात्मक मूल्यांकन है, रचनात्मक मूल्यांकन के द्वारा होती है।
आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है छात्राणाम लेखन कौशलस्य मूल्यांकनार्थम किम आवश्यकम। ये प्रश्न हो चुका है, छात्रों के लेखन कौशल के लिए, लेखन कौशल के मूल्यांकन के लिए क्या आवश्यक है। आगे चलते हैं, ध्वनि संज्ञानेन अर्थावबोधन प्रक्रिया केन कौशलेन संबद्धा, मतलब कि ध्वनि संज्ञानेन, ध्वनि के संज्ञान से अर्थ का अवबोधन करने की जो प्रक्रिया है वो किस कौशल से संबद्ध है। तो ध्वनि का संज्ञान मतलब कि सुनना, सीधा अपन ले लेंगे तो सुनना श्रवण कौशल से संबद्ध है, तो ये ऑप्शन अपन को दिख ही रहा है श्रवणेन, श्रवण के द्वारा, तो श्रवण कौशल से संबद्ध है, ये रहेगा इसका सही उत्तर। ये अपन प्रश्न कर चुके हैं। आगे चलते हैं, भविष्य, ध्यान से, भविष्य कथनम इति उपकौशलम केन संबद्धम, मतलब कि भविष्य कथनम, भविष्य कथन, यह जो उपकौशल है ये किससे संबद्ध है? तो टिप्पणी लेखन से संबद्ध है, वाचनयन वाचन से संबद्ध है, रूपरेखा निर्माणयन रूपरेखा निर्माण से संबद्ध है, या फिर लेखनयन लेखन से संबद्ध है। तो सही उत्तर रहेगा टिप्पणी लेखनयन। ये किससे संबद्ध है? तो ये टिप्पणी लेखन से संबद्ध है, ये रहेगा इसका सही उत्तर। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन किया और एक दो प्रश्न शायद यहाँ पर ऊपर छूटे भी हैं, उन प्रश्नों को भी एक बार अपन देख लेते हैं। देखिए एक प्रश्न तो ये है, पृच्छा आधारित अधिगमनम, मतलब कि पृच्छा के आधार पर अधिगमन करना है, क्या है? तो शिक्षार्थिभ्यः प्रश्नानां कर्तुः स्वतंत्रता न यच्छति, जो कि पृच्छा आधारित अधिगमन मतलब कि पूछने के आधार पर जो अधिगमन होता है वो, तो शिक्षार्थी और प्रश्नकर्ता के बीच स्वतंत्रता नहीं होती है, ये कह रहे हैं। शिक्षार्थी स्वायत्ततां प्रेयति प्रेरयति, जो शिक्षार्थी है वो स्वायत्तता के लिए प्रेरित करता है। या फिर छात्रेषु आलोचनात्मक चिंतनस्य पोषणं न भवति, आलोचनात्मक चिंतन का पोषण नहीं होता है छात्रों में। या फिर आगे कह रहे हैं छात्रेभ्यः आवाह, ध्यान से, आह्वान स्थानाम आह्वान अवस्थानाम अवकाशम न यच्छति, मतलब कि छात्रों को आवाहन जो है उसके लिए स्थान या अवकाश नहीं मिलता है। तो सही उत्तर अपन को यहाँ पर देखना है शिक्षार्थी स्वायत्ततायाम प्रेरयति, ये वाला परीक्षा आधारित जो अधिगम है उसमें शिक्षार्थी स्वायत्तता को प्रेरित करता है, ये रहेगा इसका सही उत्तर है। गुरुमुखम इति साधनम विद्यते, क्या कह रहे हैं? गुरुमुखम इति साधनम विद्यते, मतलब कि जो गुरुमुख है, गुरु के मुख से जो भी बात कह रहे हैं वो किस प्रकार का साधन है अपन ये समझ सकते हैं। ऑप्शन जैसे दिए हुए हैं वैसा अपन को प्रश्न समझना है। तो भाषा कौशलस्य भाषा कौशल का साधन है गुरुमुख, श्रवण कौशल का साधन है, लेखन कौशल का साधन है या फिर पठन कौशल का साधन है। तो गुरु के मुख से जो भी बात की जाएगी या फिर गुरु मुख से जो भी बात निःसृत होगी या फिर वो कहेंगे तो वो अपन कहाँ से ग्रहण करेंगे, सीधी सीधी बात है, तो वो श्रवण कौशल के माध्यम से ग्रहण करेंगे, सीधी बात है। तो ऑप्शन क्या रहेगा सही? श्रवण कौशल जो दूसरा दिया हुआ है बी नंबर का, ये रहेगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है संस्कृत विधिनाम समीकरणे, यहाँ पर समीकरणों है, समीकरणे कर लें, विधीनाम समीकरणे शिक्षा स्तरस्य उन्नतिकरणे च सहायकं भवति। क्या कह रहे हैं? शिक्षण विधिना समीकरणे शिक्षा स्तरस्य उन्नति करने च सहायकं भवति, मतलब कि जो शिक्षा विधियां हैं और उसके जो समीकरण हैं वो शिक्षा के स्तर में, शिक्षा के स्तर को और उसके उन्नति के लिए सहायक होते हैं। तो पाठ्यपुस्तकम, पाठ्यपुस्तकें सहायक होती हैं, या फिर मूल्यांकनम, मूल्यांकन सहायक होता है, या फिर गृह कार्यम, गृह कार्य सहायक होता है, या फिर अध्यापनम, या फिर अध्यापन सहायक होता है। तो बता रहे हैं आप लोगों को सही उत्तर यहाँ पर क्या रहेगा? तो शिक्षण विधि नाम समीकरणे शिक्षा स्तर से उन्नति करने च सहायकम भवति, मतलब कि शिक्षा विधियों के जो समीकरण है और शिक्षा का जो स्तर है उसको आगे ले जाने के लिए जो सहायक है वो क्या है, यहाँ पर आपको ये बताने की कोशिश करना है। सही उत्तर क्या रहेगा? उत्तर सही होगा मूल्यांकनम, मूल्यांकन रहेगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है संस्कृताध्यापनस्य दृश्य श्रव्य साधनानां विद्यते, मतलब कि संस्कृत का अध्यापन कराना है तो संस्कृताध्यापनस्य मतलब कि संस्कृत के अध्यापन का श्रव्य और दृश्य दोनों साधनम विद्यते, साधन कहा जाता है। तो संस्कृत को पढ़ाने के लिए जो श्रव्य और दृश्य जिसमें दोनों हैं वो साधन कहा जाता है, तो वो कौन सा है ये बताना है। क्या प्रतिकृति है? नहीं, प्रतिकृति नहीं होगा, फोटो नहीं होगा। श्यामपट्ट, श्यामपट्ट है क्या? नहीं होगा। आगे दिया है दूरदर्शन, हाँ दूरदर्शन तो है, टीवी जो है वो है, क्यों? क्योंकि उसमें दृश्य भी है और श्रव्य भी है, तो ये रहेगा अपना सही उत्तर। आगे ध्वनि, ध्वन्यभिलेखा, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि इसमें ध्वनि रहेगी, देख नहीं पाएंगे अपन उसको, चित्र नहीं देख पाएंगे। आगे चलते हैं, क्या दिया हुआ है? संस्कृत भाषा शिक्षण समये नगरस्य भौगोलिक स्थिति अवगन्तुं कस्य अधिगम साधनस्य प्रयोगः कर्तुं शक्यते। मतलब कि यहाँ पर क्या कहा है कि संस्कृत भाषा शिक्षण के समय नगर के भौगोलिक स्थिति को जानने के लिए किस अधिगम साधन का प्रयोग कर सकते हैं। तो आपको अपने नगर की भौगोलिक स्थिति जाननी है तो आपको क्या प्रयोग करना पड़ेगा, ये यहाँ पर इन्होंने पूछा है।
ऑप्शन दिए हुए हैं, मानचित्र का प्रयोग करेंगे, ठीक है, रेखा चित्र का प्रयोग करेंगे, पत्रक का प्रयोग करेंगे या फिर श्याम पट्ट का प्रयोग करेंगे। देखिए नगर की भौगोलिक स्थिति जानना है तो भौगोलिक स्थिति जो है वो मानचित्र के अंदर अपन बता सकते हैं कि हमारा जो ये गांव है या शहर है ये यहाँ पर है, नगर यहाँ पर है। पहला हो जाएगा सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया है पाठ्यपुस्तकस्य स्थानम शिक्षण महत्वपूर्ण विद्यते, या फिर शिक्षणे कर लें, यहाँ पर शिक्षणे महत्वपूर्ण विद्यते, मतलब कि पाठ्य पुस्तक का स्थान शिक्षण में महत्वपूर्ण है। कहाँ पर है? बालकानाम ज्ञानस्य सीमायाः विस्ताराय, बालकों के ज्ञान की सीमा का विस्तार करने के लिए, व्यावहारिक ज्ञानस्य संपादनाय, व्यावहारिक ज्ञान के संपादन के लिए, छात्रेषु स्वाध्यायं प्रति रुचि उत्पादनाय, छात्रों में स्वाध्याय के प्रति रुचि उत्पादन के लिए, या फिर उपर्युक्तानां सर्वेषां उद्देश्यानां संपादनाय, उपर्युक्त सभी उद्देश्यों के संपादन के लिए। तो ये जो डी ऑप्शन दिया है ये सभी हो जाएगा सही उत्तर, ये रहेगा सही। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है गुरुमुखम इति साधनम, ये हो चुका है। आगे चलते हैं, हाँ ये भी हो चुका है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। छात्राणाम गृह कार्यस्य मूल्यांकनम भवितुम शक्नोति, मतलब कि छात्रों के गृह कार्य का मूल्यांकन हो सकता है। कैसे हो सकता है छात्रों के गृह कार्य का मूल्यांकन? तो ऑप्शन दिए हैं बाह्य मूल्यांकनेन, बाह्य मूल्यांकन के द्वारा हो सकता है, या फिर दिया हुआ है साक्षात्कारेण, साक्षात्कार के द्वारा दिया जा सकता है, या फिर आगे दिया हुआ है आंतरिक मूल्यांकनेन, आंतरिक मूल्यांकन के द्वारा, मूल्यांकन के द्वारा, या फिर संभाषणेन, संभाषण के द्वारा। तो सही उत्तर क्या रहेगा? छात्रों के गृह कार्य का मूल्यांकन यदि हो सकता है तो वो कैसे होगा? सही उत्तर रहेगा आंतरिक मूल्यांकनेन, आंतरिक मूल्यांकन के द्वारा होगा। आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं। शलाका परीक्षा भवति, आप लोगों ने शलाका परीक्षा के बारे में सुना होगा। तो शलाका परीक्षा कैसी होती है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है मौखिक, मौखिकांतर्गता, मतलब मौखिक अंतर्गत होती है, मौखिक होती है। लिखितांतर्गता, लिखित होती है ये, मतलब कि लिख करके और फिर वो परीक्षा दी जाती है। या फिर उभयांतर्गता, उभय रूप से होती है, लिखित और मौखिक दोनों होती है। या फिर प्रश्नांतर्गता, मतलब कि प्रश्न वहां पर पूछे जाते हैं या फिर बताए जाते हैं। तो सही उत्तर क्या होगा? जो शलाका परीक्षा है वो मौखिक होती है। इसके पहले भी मैं बता चुका हूं कि जो शलाका परीक्षा होती है वो कैसी होती है, मौखिक होती है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया हुआ है संस्कृते मौखिक परीक्षया कस्य कौशलस्य मूल्यांकनं कर्तुं शक्यते, मतलब कि संस्कृत में मौखिक परीक्षया, मौखिक परीक्षा के लिए किस कौशल, कस्य कौशलस्य, किस कौशल का मूल्यांकन कर्तुम ना शक्यते, मूल्यांकन नहीं कर सकते हैं। मतलब कि संस्कृत में मौखिक परीक्षा के लिए किस कौशल का मूल्यांकन नहीं कर सकते हैं।
ऑप्शन पहला दिया हुआ है, ध्यान से, श्रवण कौशल। और एक चीज और अपन को ध्यान रखना है, देखिए मौखिक है, मौखिक मतलब कि बोलना, तो मौखिक परीक्षा में श्रवण की आवश्यकता होगी, बिल्कुल होगी, पठन की भी होगी, भाषण की भी होगी। क्या भाषण की होगी? हाँ, लेकिन लेखन से ज़्यादा यहाँ पर संबंध नहीं है, तो मूल्यांकन कर्तुम न शक्यते लेखनस्य, लेखन कौशल का मूल्य, लेखन कौशल ज़्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण नहीं है। संस्कृत मौखिक परीक्षा कस्य मूल्यांकन, कस्य कौशलस्य मूल्यांकनं कर्तुम न शक्यते, तो लेखन के द्वारा अपन मौखिक परीक्षा का मूल्यांकन नहीं कर सकते हैं। मौखिक यदि परीक्षा लेना है अपन को तो श्रवण, पठन या फिर भाषण से हो सकता है। आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं, ये हो चुके हैं, रिपीट है क्वेश्चन। संस्कृताध्यापनाय भंडारकर मतानुसारम का पद्धति ही उपकारिका अभवत। मतलब कि ध्यान से यहाँ पर प्रश्न घुमा के पूछा है, बिल्कुल इजी है, आपको भंडारकर पद्धति के बारे में बताना है, लेकिन यहाँ पर घुमा के पूछ लिया है, तो आप लोगों को पहले प्रश्न पढ़ना है। संस्कृत अध्यापनाय मतलब कि संस्कृत को पढ़ाने के लिए, अध्यापन के लिए, संस्कृत पढ़ाने के लिए, भंडारकर मतानुसारम, भंडारकर मत के अनुसार का मतलब कौन सी पद्धति, मतलब स्त्रीलिंग है ना पद्धति, तो का पद्धति मतलब पद्धति, उपकारिका भवती उपकारक हो सकती है, किस विधि के द्वारा अपन संस्कृत का अध्यापन करा सकते हैं ये पूछ रहे हैं। पहला ऑप्शन दिया है वार्तालाप पद्धति के द्वारा, परंपरागत पद्धति के द्वारा, व्याकरणानुवाद पद्धति के द्वारा या फिर पाठ्य पुस्तक पद्धति के द्वारा। तो सही क्या रहेगा? व्याकरणानुवाद पद्धति के द्वारा, क्योंकि जो भंडारकर पद्धति है या फिर भंडारकर मत है, तो भंडारकर पद्धति ही अपन कहें, भंडारकर पद्धति का जो दूसरा नाम है वो व्याकरणानुवाद पद्धति होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कस्याम पद्धतौ शिक्षणम सर्वम मौखिकम अस्ति, मतलब कि वह कौन सी पद्धति है जिसमें शिक्षण कार्य सभी रूप से मौखिक था। तो कौन सी पद्धति में मौखिक था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है भंडारकर पद्धति, भंडारकर पद्धति में ऐसा था। परंपरागत पद्धति दिया है पहला परंपरागत पद्धति में, या फिर भंडारकर पद्धति में, या फिर पाठ्य पुस्तक पद्धति, पाठ्य पुस्तक पद्धति में, या फिर निर्बाध पद्धति, निर्बाध पद्धति में। तो क्या रहेगा इसका सही उत्तर बताना है आप लोगों को। परंपरागत पद्धति एक ऐसी पद्धति है जहां पर सब कुछ कार्य मौखिक होता था, तो ये जो फर्स्ट दिया है यही रहेगा ऑप्शन अपना सही उत्तर। आगे चलते हैं। संस्कृत भाषा शिक्षणे प्रथमम मौखिक कार्यम, क्या कह रहे हैं देखिए, संस्कृत भाषा शिक्षणे, संस्कृत भाषा शिक्षण में प्रथमम मौखिक कार्यम, पहले मौखिक कार्य, ततः लिखित कार्यम, ततः मतलब उसके बाद लिखित कार्यम, लिखित कार्य, च भवेत होता है, इत्यत्र संस्कृत भाषा शिक्षणस्य सिद्धांतः कः। मतलब पहले तो होगा मौखिक कार्य और फिर होगा लिखित कार्य। तो इस प्रकार का जो संस्कृत भाषा शिक्षण का सिद्धांत है ये कौन सा सिद्धांत होगा, ये यहाँ पर आपको बताना है।
क्या होगा सही उत्तर? पहला रुचेः सिद्धांतः, पहला ऑप्शन दिया हुआ है। दूसरा दिया हुआ है बहुमुखी सिद्धांत, बहुमुखी सिद्धांत दिया है, या फिर अनुपातस्य सिद्धांत, अनुपातस्य क्रमस्य च सिद्धांत, अनुपात क्रम का सिद्धांत, या फिर सक्रियतायाः सिद्धांत। तो सक्रियता का सिद्धांत क्या रहेगा इसका सही उत्तर? ध्यान से, संस्कृत भाषा शिक्षण में पहले तो मौखिक कार्य कराया जाता है और उसके बाद में लिखित कार्य होता है, तो ये संस्कृत भाषा के किस सिद्धांत का है? सही उत्तर क्या रहेगा यहाँ पर? अनुपातस्य क्रमस्य च सिद्धांत, मतलब जो अनुपात क्रम का सिद्धांत है ये रहेगा इसका सही उत्तर, थर्ड।